हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to this amazing platform top ten classes. मैं अभिषेक कुमार आपको गणित पढ़ा रहा हूं, जिसमें हम लोग त्रिकोणमिति पढ़ रहे हैं। त्रिकोणमिति की प्रश्नावली तीन दशमलव तीन एन सी ई आर टी से हम लोग अब तक नौ प्रश्न हल कर चुके हैं। आज की वीडियो में हम प्रश्न संख्या दस से आगे की सवालों को हल करेंगे। तो शुरुआत करते हैं वीडियो प्रश्न संख्या दस। प्रश्न संख्या दस है sine sine n plus one into x into sine n plus two into x plus cos n plus one into x into cos n plus two into x बराबर हमें प्रूव करना है कॉस एक्स। ये क्या करना है, हमें सिद्ध करना है। ठीक है, देखिए हमें दिया क्या है, sine n plus one x into sine n n plus two into x plus cos n plus one into x cos n plus two into x बराबर क्या, कॉस एक्स। ये हमें क्या करना है, सिद्ध करना है कि इतना बराबर क्या होगा हमारे पास, कॉस एक्स होगा। तो सबसे पहला काम हमारा होगा कि हम इसमें से क्या लिख लें, बायां पक्ष लिख लें, जिसे हम लोग क्या लिख रहे हैं, एल एच एस। ठीक है, देखिए एल एच एस में हमें क्या दिया गया है, एल एच एस में हमें दिया गया है sine n plus one into x sine n plus two into x plus cos n plus one into x into cos n plus two into x. ठीक है, सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, सवाल का एल एच एस लिखेंगे। अब क्या करेंगे, सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। ध्यान से देखिए जरा, अगर हम लोग इसे ए माने और इसे बी माने, ठीक है, तो यहाँ भी हमारे पास ये कौन हो जाएगा, ये ए हो जाएगा और ये हमारा क्या हो जाएगा, बी। ठीक है, तो हमारे पास जो सूत्र बनेगा वो इस टाइप का बनेगा, sine A sine B plus cos A cos B. हम लोगों ने पढ़ा है सूत्र, क्या पढ़ा है, सूत्र। कौन सा सूत्र, cos A sine A sine B plus cos A cos B बराबर होता है कॉस ए माइनस बी। मतलब यदि यहाँ क्या रहेगा, प्लस रहेगा, तो यहाँ आंसर में क्या आएगा, माइनस आएगा। क्या आएगा, माइनस आएगा। अगर हम लोग ये सूत्र यहाँ अप्लाई करते हैं तो यहाँ क्या बनेगा, देखिए साइन ए साइन बी पहले है, फिर कॉस ए कॉस बी है। ठीक है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, ए माइनस बी का फॉर्मूला। ठीक है, तो कॉस ए माइनस बी का फॉर्मूला होता है cos A cos B plus sine A sine B. जब माइनस रहता है तो प्लस, जब प्लस रहता है तो माइनस। तो देखिए यहाँ क्या हो जाएगा, ये फॉर्मूला हो जाएगा कॉस क्या ए माइनस बी, क्या हो जाएगा ए माइनस बी, मतलब n plus one N plus one into x, ये किसका काम कर रहा है, ए का। फिर क्या लिखेंगे, माइनस लिखेंगे। बी का काम कौन कर रहा है, एन प्लस टू इंटू कौन, एक्स। ठीक है, ये रहा क्या, cos A minus B, cos A minus B. तो यहाँ क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा कॉस, अंदर गुणा कर दीजिए एक्स का, तो ये हो जाएगा n x plus x minus n x, फिर क्या हो जाएगा माइनस टू एक्स। ठीक है, एन एक्स यहाँ देखिए प्लस में है और यहाँ एन एक्स क्या है, माइनस में, तो एन एक्स से एन एक्स घट के क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यहाँ हमारे पास क्या बचेगा, कॉस एक्स में से दो एक्स निकल जाए, देखिए दो एक्स यहाँ क्या है, माइनस में है और एक्स क्या है, प्लस में है, तो इस दो एक्स में से एक्स घटेगा तो यहाँ क्या बचेगा, माइनस एक्स। और कॉस माइनस थीटा बराबर क्या होता है, प्लस थीटा, इसलिए यहाँ आंसर होगा क्या, कॉस थीटा। ये हमारा क्या है, ये हमारा जो आया वो क्या आ गया, आर एच एस। अंतः अंतिम लाइन में लिखेंगे कि जो एल एच एस है वो बराबर है किसके, आर एच एस के। इस प्रकार जो हमारी सवाल है वो क्या होती है, सिद्ध होती है। ठीक है, ये रही सवाल नंबर आपके लिए दस। बढ़ते हैं, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए प्रश्न संख्या ग्यारह, प्रश्न संख्या ग्यारह हमारे पास है cos three pi by four plus x minus cos three pi by four minus x बराबर minus under root two sine x. ठीक है, ये हमें क्या करना है, सिद्ध करना है कि कॉस तीन पाई बाई चार प्लस एक्स माइनस कॉस तीन पाई बाई चार माइनस एक्स बराबर minus under root two sine x. सबसे पहले हम लोग सवाल में से क्या लिखेंगे, लेफ्ट हैंड साइड, बायां पक्ष। हमें बायां पक्ष क्या दिया गया है, बायां पक्ष हमारे पास है कॉस तीन पाई बाई चार प्लस एक्स माइनस कॉस तीन पाई बाई चार माइनस एक्स। ठीक है, cos A plus B minus cos A minus B. ठीक है, आप चाहें तो ये सूत्र लगा सकते हैं ए प्लस बी का, और यदि आप चाहें तो ये भी सूत्र लगा सकते हैं कि कॉस इसे, इस पूरे पद को क्या माना जाए, सी माना जाए, और इस पूरे पद को क्या माना जाए, डी। तो हम लोग यहाँ cos C minus cos D भी लगा सकते हैं। ठीक है, देखिए cos C minus cos D ना लगा करके हम लोग क्या लगा लेते हैं, कॉस ए माइनस बी लगा लेते हैं। ठीक है, देखिए ध्यान से, अगर हम लोग यहाँ लगाएंगे कॉस ए प्लस बी, तो कॉस ए प्लस बी के फॉर्मूले में जहां प्लस होना है वहां क्या होता है, माइनस। तो यहाँ ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा कॉस तीन पाई बाई चार इंटू कॉस एक्स माइनस क्या हो जाएगा, माइनस साइन तीन पाई बाई चार इंटू साइन एक्स। ये कौन सा पद रहा? पहले पद का, ठीक है। आगे इसका दूसरे पद का तोड़िए, दूसरे पद में यहाँ क्या लगेगा? माइनस, ठीक है। यहाँ क्या हो जाएगा? कॉस तीन पाई बाई चार इंटू कॉस एक्स, माइनस है तो इसलिए क्या लिखा जाएगा? प्लस। देखिए यहाँ प्लस था इसलिए क्या लिखा गया? माइनस। यहाँ माइनस इसलिए क्या लिखा जाएगा? प्लस। यहाँ क्या हो जाएगा? साइन तीन पाई बाई चार इंटू साइन एक्स, ठीक है, ये रहा। क्या करेंगे? हल करेंगे तो ये ब्रैकेट हटाकर इस माइनस का अंदर क्या कर देंगे? गुणा कर देंगे। तो यहाँ क्या हो जाएगा? कॉस तीन पाई बाई चार into cos x minus sine तीन पाई बाई चार इंटू साइन एक्स माइनस, ये क्या हो जाएगा हमारे लिए? कॉस तीन पाई बाई चार इंटू कॉस एक्स, ये माइनस और ये प्लस क्या हो जाएगा? माइनस। यहाँ हो जाएगा साइन तीन पाई बाई चार इंटू कौन? साइन एक्स, ठीक है। ध्यान से देखिए, ये वाला पद हमारे पास जो है और ये वाला पद दोनों क्या है? सेम है। देखिए कॉस तीन पाई बाई चार इंटू कॉस एक्स, यहाँ भी कॉस तीन पाई बाई चार इंटू एक्स, दोनों आपस में क्या हो जाएंगे? ये प्लस है और ये माइनस है तो घट के क्या हो जाएंगे? जीरो हो जाएंगे। ये दोनों घट के क्या हो जाएंगे? जीरो। जो बचे हैं वो लिख लिए जाएंगे। कौन कौन? यहाँ बचा है हमारे पास ये वाला पद और ये वाला पद, दोनों सेम टू सेम है। यहाँ भी माइनस और यहाँ भी माइनस है, इसलिए दोनों जुड़ जाएंगे, लेकिन चिन्ह किसका लगेगा? माइनस का, ठीक है। माइनस टू क्या हो जाएगा? माइनस टू साइन तीन पाई बाई चार इंटू क्या हो जाएगा? Sine x. हमें क्या करना है अब? ये साइन तीन पाई बाई चार जो दिख रहा है, इस साइन तीन पाई बाई चार का क्या रखना है? मान रखना है। आइए साइन तीन पाई बाई चार में तीन पाई बाई चार को सबसे पहले तो बदल लेते हैं डिग्री में। तीन पाई बाई चार में तीन गुणे पाई का मान एक सौ अस्सी बटा कितना? चार। चार से इसे कट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा? चार चौक सोलह, दो अठारह, चार पचे बीस, पैंतालीस। पैंतालीस में तीन से गुणा करेंगे, तीन पचे पंद्रह, तीन चौक बारह और बारह और एक तेरह, ठीक है, एक सौ पैंतीस। मतलब यहाँ कितना लिखा है? माइनस टू साइन एक सौ पैंतीस अंश इंटू क्या लिखा है? साइन एक्स, ठीक है, एक सौ पैंतीस अंश लिखा है, इसका मतलब माइनस टू साइन नब्बे प्लस पैंतालीस, नब्बे प्लस पैंतालीस इंटू क्या हो जाएगा? साइन एक्स, ठीक है, नब्बे प्लस पैंतालीस। आपको याद हो कि हमने क्या पढ़ा था? हमने ए एस टी सी के बारे में पढ़ा था, ए एस टी सी, ठीक है। तो एक नब्बे में जैसे ही हम कुछ जोड़ेंगे तो खाना कौन सा होगा? दूसरा खाना होगा। दूसरे खाने में कौन कौन पॉजिटिव? साइन पॉजिटिव होता है और कॉसेक पॉजिटिव। तो यहाँ क्या लिखा है? साइन। साइन का जो भी आंसर आएगा वो क्या मिलेगा? पॉजिटिव मिलेगा। दूसरी बात, हम नब्बे पे खड़े हैं तो लो नब्बे का ये वाली लाइन बोलती है कि जो भी अनुपात रहेगा हम उसे क्या करेंगे? बदल देंगे। तो जब ये अनुपात बदला जाएगा, यहां लिख देते हैं जब ये अनुपात बदलेगा तो ये हो जाएगा माइनस टू साइन, साइन है ना, अनुपात बदलेगा तो क्या हो जाएगा कॉस, कितना 45 अंश, इंटू क्या हो जाएगा साइन एक्स। कॉस 45 अंश का मान टेबल से लिखेंगे हम लोग, तो टेबल से कॉस 45 अंश का मान हो जाएगा कितना, एक बटा करणी में दो, इंटू क्या हो जाएगा साइन एक्स। ठीक है, देखिए इस दो को हम लोग क्या लिख सकते हैं, करणी में दो इंटू करणी में दो लिख सकते हैं। ये कितना हो जाएगा माइनस करणी में दो इंटू करणी में दो बटा क्या करणी में दो इंटू क्या साइन एक्स। एक करणी में दो से एक करणी में दो क्या हो जाएगा कट जाएगा और हमारे पास आएगा माइनस करणी में दो साइन एक्स। ठीक है, ये रहा आपका क्या आर एच एस। ठीक है, ये हमारा क्या है आर एच एस। तो क्या लिखेंगे लास्ट में, लिखेंगे एल एच एस बराबर आर एच एस। इस प्रकार आपकी सवाल नंबर 11 भी क्या होती है, सिद्ध होती है। बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर 12। देखिए क्वेश्चन नंबर 12 है साइन स्क्वायर छह एक्स, साइन स्क्वायर छह एक्स माइनस साइन स्क्वायर चार एक्स बराबर sine two x into sine दस x. Sine two x into sine क्या है हमारे पास दस एक्स। ध्यान से देखिए हमें क्या करना है, इधर वाले ये हमारा बायां पक्ष है और ये हमारा कौन सा है दायां पक्ष, हमें ये प्रूव करना है। जितने भी सवाल हम लगा रहे हैं सब सवालों में क्या करना है, सिद्ध करना है। क्या करना है, सिद्ध करना है कि एल एच एस जो है वो क्या है आर एच एस के बराबर है। तो हम लोग इसमें से क्या एल एच एस ले ले रहे हैं। देखिए L H S left hand side, left hand side हमारे पास क्या है, लेफ्ट हैंड साइड है साइन स्क्वायर छह x minus sine square four x. ठीक है, शुरुआत करते हैं। सबसे पहले कहां से शुरुआत करेंगे, यहां देखिए यहां लिखा है साइन स्क्वायर छह एक्स और यहां लिखा है साइन स्क्वायर फोर एक्स। आपको याद हो तो एक सर्वसमिका हमने बीजगणित में पढ़ी है कि A square minus B square बराबर एक ब्रैकेट में ए प्लस बी और अगले ब्रैकेट में ए माइनस बी। इसी सर्वसमिका का यहाँ क्या करेंगे हम लोग, प्रयोग करेंगे। ध्यान से देखिए जब हम इस सर्वसमिका का यहाँ प्रयोग करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, साइन छह एक्स क्या हो जाएगा प्लस साइन चार एक्स, अगले ब्रैकेट में यहाँ हो जाएगा साइन छह एक्स माइनस साइन चार एक्स, एक ब्रैकेट में क्या हो जाएगा प्लस और अगले ब्रैकेट में क्या हो जाएगा माइनस। ठीक है ना। अगली लाइन ध्यान से देखिए, अगली लाइन में हम लोगों ने सूत्र पढ़ा है किसका, sine C plus sine D और sine C minus sine D. देखिए यहाँ कौन सा सूत्र हम लोगों ने पढ़ा है, हम लोगों ने जिस सूत्र पढ़ा था उसमें एक्स और वाई लिया था उसकी जगह सी और डी की जगह, तो ये हो गया साइन एक्स plus sine y. इसके लिए क्या सूत्र होता है? इसके लिए सूत्र होता है two sine C plus two sine x plus y by two into cos x minus y by two. ठीक है, ये sine C sine x plus y के लिए होता है। दूसरा में यहाँ क्या लगाना है, sine C minus sine D, मतलब sine x minus sine y, sine x minus sine y. इसके लिए जो सूत्र होता है वो हमारा होता है two cos C plus D by two into cos C minus D by two. ठीक है, ये हमारे पास कौन सा है, साइन सी माइनस साइन, तो ये तो ये हमारा sine C minus sine D, मतलब sine x minus sine y के लिए two cos x plus y अब बाई टू इंटू, अच्छा यहाँ कॉस नहीं, क्या sine x minus y by क्या है टू। ठीक है, देखिए इन दोनों सूत्रों का आप यहाँ क्या करेंगे, हम लोग प्रयोग करेंगे। देखिए यहाँ क्या हो जाएगा, sine C plus sine D, तो sine C plus sine D लगाएं या sine x plus sine y लगाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, और नीचे लिखते हैं यहाँ हो जाएगा टू साइन सी का मान कितना है, एक्स का मान छः एक्स और वाई का मान कितना चार एक्स, ये हो जाएगा छः एक्स प्लस चार एक्स बटे दो इंटू क्या हो जाएगा, इंटू हो जाएगा हमारे पास कॉस, कॉस छः एक्स माइनस चार एक्स बटे कितना दो। ये पहले ब्रैकेट की बात है। अब बढ़ेंगे हम लोग कौन से, दूसरे ब्रैकेट की ओर। दूसरा ब्रैकेट है हमारे लिए क्या, टू कॉस क्या हो जाएगा छः एक्स माइनस छः एक्स प्लस चार एक्स बटे दो इंटू क्या हो जाएगा, इंटू हो जाएगा साइन छः एक्स माइनस चार एक्स बटे दो। ठीक है, ये हो गया। आगे इसे हल कर लीजिए तो ये कितना हो जाएगा, टू साइन छः में चार जोड़ेंगे दस, और दस में दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा पाँच एक्स इंटू क्या हो जाएगा कॉस छः में से चार घटाएंगे तो दो, दो में दो से भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा केवल एक्स बचेगा। अगले ब्रैकेट में पहुंचे तो ये हो जाएगा कितना टू कॉस छः में चार जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा दस, और दस में दो से भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा पाँच एक्स, और छः में से चार गए तो दो, दो में दो से भाग देंगे तो क्या हो जाएगा एक्स बचेगा, तो ये हो जाएगा साइन एक्स। ठीक है, अब दोनों को देखिए, दोनों में जिन जिन चीजों की जरूरत है उनको आपस में साथ ले लीजिए। क्यों? क्योंकि क्या है इसमें गुणा है। अब गुणा है तो सबको कैसे लिखा जा सकता है, साथ में गुणा करके लिखा जा सकता है। तो यहाँ का जो कॉस एक्स है इसको किसके साथ भेज देते हैं, इस पद में, और यहाँ का जो पाँच एक्स है उसे पाँच एक्स के साथ। तो देखिए यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा two sine five x into cos five x into cos five x. अगले ब्रैकेट में टू क्या हो जाएगा, टू साइन एक्स, यहां से कॉस जा रहा है तो क्या हो जाएगा कॉस एक्स। देखिए ये सूत्र है किसका, साइन टू ए का। तो यहाँ क्या हो जाएगा साइन पाँच दो गुणे पाँच एक्स इंटू साइन दो गुणे एक्स, तो यहाँ कितना हो जाएगा साइन पाँच दूनी दस x into sine two x. ठीक है, ये रहा हमारा कौन, देखिए sine two x into sine दस एक्स, साइन हमारे पास यहाँ टू एक्स इंटू कौन, साइन दस एक्स। इस प्रकार से ये हमें क्या मिल गया, आर एच एस। ठीक है, इस प्रकार से आपकी सवाल नंबर कौन सी बारह भी क्या होती है, सिद्ध होती है, जिसमें आपसे कहा गया था कि सिद्ध कीजिए sine two x into sine दस एक्स। ठीक है, ये रहा आपका sine two x into sine दस एक्स। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न संख्या तेरह। देखिए प्रश्न संख्या तेरह हमारे पास है cos square two x minus cos square छः एक्स बराबर sine four x into sine eight x. ठीक है, ये हमें क्या करना है, प्रूव करना है। देखिए सबसे पहला काम हमारा क्या है, एल एच एस लिखे। क्या लिखे, एल एच एस। देखिए हमारा जो एल एच एस है वो क्या है, एल एच एस है कॉस स्क्वायर टू एक्स और माइनस कॉस स्क्वायर छः एक्स। ठीक है, यह हमारा एल एच एस है। अब एल एच एस में सबसे पहले क्या करेंगे, वर्गांतर का सूत्र लगाएंगे। वर्गांतर का सूत्र क्या होता है, A square minus B square बराबर एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, अगले ब्रैकेट में A minus B, A plus B और अगले ब्रैकेट में ए माइनस बी। देखिए यहाँ क्या हो जाएगा, पहले वर्गांतर लगाएंगे तो यहाँ हमारे पास जो बन के आएगा वो हो जाएगा cos two x plus cos छः एक्स, अगले ब्रैकेट में हो जाएगा cos two x minus cos छः एक्स। ठीक है, ये हमारे पास कॉस, कॉस एक्स प्लस क्या है, कॉस वाई है, ये हमारा कॉस एक्स माइनस क्या है, कॉस वाई है। सबसे पहले इसके लिए हम लोग क्या लिख लेते हैं, सूत्र लिखते हैं। देखिए हमें यहाँ सूत्र किसकी किसकी सूत्र की जरूरत पड़ेगी, cos x plus cos y की। ठीक है, cos x plus cos y के लिए जो सूत्र होता है वो दोनों कॉस कॉस में होता है, two cos x plus y by two into cos x minus y by two. दूसरा जो सूत्र है हमारे पास वो क्या है, दूसरा है cos x minus cos y. ठीक है, cos x minus cos y। देखिए cos x minus cos y में दोनों के लिए हमारे पास क्या होता है, साइन साइन होता है। तो ये हो जाएगा, सबसे पहले माइनस लगा देते हैं, two sine x plus y by two into sine x minus y by two. ठीक है, ये रहा। चलिए इन्हीं दोनों सूत्रों का अब क्या करेंगे, यहाँ प्रयोग करेंगे। तो यहाँ क्या हो जाएगा, सबसे पहले पहले ब्रैकेट में सी डी लगा दीजिए, पहले ब्रैकेट में सी प्लस डी लगाएंगे तो ये हो जाएगा two cos two x plus छः एक्स बटे दो इंटू क्या हो जाएगा कॉस टू एक्स माइनस छः एक्स बटे दो। ये पहले ब्रैकेट का है। ठीक है, दूसरे ब्रैकेट में आइए, दूसरे ब्रैकेट में पहले माइनस लगेगा, फिर हो जाएगा टू साइन क्या हो जाएगा x plus y, x plus y मतलब टू एक्स प्लस छः एक्स बटे कितना दो। ठीक है, फिर क्या हो जाएगा साइन टू एक्स माइनस छः एक्स बटे दो। ठीक है, ये दूसरे ब्रैकेट में।
दोनों ब्रैकेट को क्या कर लीजिए, हल कर लीजिए। तो यहाँ क्या हो जाएगा, ये छः और दो कितना, आठ, आठ में दो से भाग देंगे तो चार हो जाएगा। यहाँ हो जाएगा दो में से छः घटेगा, छः में से दो घटेगा तो चार होगा, वो भी माइनस में, और माइनस में चार में दो से भाग देंगे तो दो हो जाएगा, तो ये हो जाएगा कॉस माइनस टू एक्स, ठीक है। ये पहले ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में माइनस टू साइन छः और दो आठ, आठ में दो से भाग देंगे तो यहाँ हो जाएगा चार एक्स, ठीक है। देखिए छः में फिर से दो घटाएंगे तो माइनस चार होगा, और माइनस चार में दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, साइन माइनस टू एक्स, ठीक है। ये दूसरे ब्रैकेट में देखिए यहाँ का कॉस माइनस थीटा बराबर क्या हो जाता है, कॉस थीटा हो जाता है। ये हो जाएगा क्या हमारे पास, टू कॉस चार x into cos two x, ये फर्स्ट ब्रैकेट में, सेकंड ब्रैकेट में यहाँ का माइनस बाहर आएगा इसलिए ये प्लस बन जाएगा, two sine four x into sine two x, ठीक है। देखिए एक साइन को इसके साथ रख देते हैं और इस कॉस को इसके साथ, मतलब फोर एक्स वाले को फोर एक्स के साथ और टू एक्स वाले को टू एक्स के साथ। तो फोर एक्स वाले को फोर एक्स साथ रखेंगे, two sine four x into cos four x, एक ब्रैकेट में, अगले ब्रैकेट में टू कॉस टू टू, पहले साइन लिख लेते हैं, sine two x into cos two x, ठीक है। यहाँ क्या हो जाएगा हमारे पास, ये हो जाएगा पूरा two sine sine two A, तो ये हो जाएगा साइन चार दूना कितना, आठ एक्स। देखिए आठ एक्स लाना था। यहाँ क्या हो जाएगा, दो और दो कितना, चार, तो ये हो जाएगा कितना, साइन साइन दो दूना चार एक्स, ठीक है। ये हमारा क्या रहा, आर एच एस, ठीक है, आर एच एस। इस प्रकार एल एच एस बराबर क्या हो गया, आर एच एस हो गया। और हम लोगों ने सवाल नंबर तेरह को भी क्या कर दिया है, सिद्ध कर दिया है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौदह। प्रश्न संख्या चौदह है हमारे पास, cot sine two x plus two sine four x plus sine छः एक्स बराबर four cos square x into sine four x, ठीक है। देखिए हमें क्या करना है, हमें sine two x plus two sine four x into sine छः एक्स बराबर four cos square x into sine four x क्या करना है, सिद्ध करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एल एच एस लिखेंगे। देखिए एल एच एस लिखते हैं, हमारे पास एल एच एस हो जाएगा sine two x plus two sine four x plus sine छः एक्स, ठीक है। देखिए ध्यान से, sine two sine four x को छोड़ करके साइन छः एक्स और साइन टू एक्स में सबसे पहले हम लोग क्या लगाते हैं, सी डी लगाते हैं, sine C plus sine D या sine x plus sine y. देखिए तो सबसे पहले क्या लिख लेते हैं, साइन छः x plus sine two x plus two sine four x, ठीक है। आपको ध्यान हो तो हम लोगों को सूत्र पता है, sine C Sine x plus sine y. तो sine x plus sine y का सूत्र होता है two sine x plus y by two into cos x minus y by two. ठीक है, ये किसके लिए सूत्र है, साइन एक्स प्लस वाई के लिए। ठीक है ना। देखिए अब हम लोग क्या करेंगे, इसे यहाँ सूत्र में अप्लाई करेंगे इन दोनों पदों में। ठीक है, यहाँ ये हो जाएगा सी और ये हो जाएगा हमारे पास एक्स और ये हमारे पास क्या हो जाएगा वाई। तो यहाँ क्या हो जाएगा साइन कितना, टू साइन छः एक्स प्लस दो एक्स बटे दो इंटू क्या हो जाएगा कॉस छः एक्स माइनस दो एक्स बटे दो। ठीक है, और हमारे पास कौन है, plus two sine four x पहले से है। ये देखिए आगे आइए, आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ये हो जाएगा टू साइन छः में दो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा चार, और चार में दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा two x. Two sine two x into cos छः में से दो गए चार, छः में से दो गए चार, चार में दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा दो एक्स। ठीक है, यहाँ देखिए छः और दो आठ होगा, आठ में दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा चार एक्स, प्लस यहाँ हो जाएगा टू साइन फोर एक्स। ठीक है, ये एक पद हमारा है। ठीक है, और दूसरा पद कौन है, ये है। इन दोनों पदों में अगर आप देखें तो साइन फोर एक्स यहाँ भी है, साइन फोर एक्स यहाँ भी है, दोनों में से साइन फोर एक्स कॉमन कर लीजिए। यहाँ क्या बचेगा two sine four x common. तो पहले वाले ब्रैकेट में क्या बचा, पहले वाले ब्रैकेट में बचा कॉस टू एक्स प्लस इस ब्रैकेट में क्या बचा प्लस वन। ठीक है, कॉस टू एक्स का फॉर्मूला आपको याद हो, हमने कॉस टू एक्स के लिए कई फॉर्मूले पढ़े हैं, तो यहाँ हम कॉस टू एक्स का ऐसा फॉर्मूला लगाएंगे जिससे ये एक क्या हो जाए, कट जाए। ठीक है, ध्यान से देखिए कॉस टू एक्स की टेबल, कॉस टू एक्स का सबसे पहला फॉर्मूला होता है cos square x minus sine square x. दूसरा फॉर्मूला होता है two cos square x minus one. तीसरा फॉर्मूला होता है one minus two sine square x. और चौथा फॉर्मूला होता है one minus tan square x upon one plus tan square x. ठीक है, ये टेन कॉस के लिए हैं। तो हमें इस एक को क्या करना है, हटाना है, इसलिए हम लोग ये वाले सूत्र का क्या करेंगे, प्रयोग करेंगे। तो यहाँ क्या हो जाएगा two sine four x bracket में two cos square x minus one और ये प्लस वन पहले से है, ये घट के क्या हो जाएगा जीरो, ये घट के क्या हो जाएगा जीरो। तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा two sine four x into two cos square x, दो दूना कितना हो जाएगा चार कॉस स्क्वायर एक्स इंटू क्या हो जाएगा साइन फोर एक्स। ये हमें क्या करना था, देखिए प्रूव करना था। ठीक है, तो ये हमारा क्या रहा आर एच एस। ठीक है, इस प्रकार हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर चौदह को भी क्या किया है, सिद्ध किया है। ठीक है, जिसमें हमें मिला four cos square x into क्या साइन फोर एक्स। देखिए बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या हमारे पास है पंद्रह। प्रश्न संख्या पंद्रह में हमारे पास है cot four x ब्रैकेट में sine five x plus sine three x बराबर कॉट एक्स ब्रैकेट में sine five x minus sine three x. ठीक है, देखिए हमारे पास जो सवाल है वो आपके सामने है। यहाँ कॉट फोर एक्स है और यहाँ क्या है, कॉट एक्स है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या लिख लेते हैं, L H S. L H S हमारे पास क्या है, कॉट फोर एक्स ब्रैकेट में sine five x plus sine three x. ध्यान से देखिए, हम लोग यहाँ इसके देखिए ब्रैकेट के अंदर sine C plus sine D लगा देते हैं, तो यहाँ क्या हो जाएगा, कॉट फोर एक्स ब्रैकेट में टू साइन है तो ये हो जाएगा two sine five x plus three x by two, ठीक है, into cos five x minus three x by क्या हो जाएगा टू। सॉल्व कर लीजिए। कॉट फोर एक्स को क्या लिखेंगे हम लोग, कॉट फोर एक्स को लिखेंगे क्या, cos four x upon sine four x, bracket में टू साइन, पाँच में तीन जोड़ेंगे तो आठ, और आठ में दो से भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा चार, तो यहाँ हो जाएगा कितना फोर एक्स इंटू पाँच में से तीन घटाएंगे तो कितना हो जाएगा दो, और दो में दो से भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा एक, तो ये हो जाएगा क्या कॉस एक्स। ठीक है, ध्यान से देखिए इस कॉस एक्स को बाहर कर लेते हैं और इस कॉस साइन को क्या कर देते हैं अंदर, तो यहाँ हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ हमारे पास हो जाएगा cos x upon sine four x bracket में two sine four x into cos four x. ठीक है, two sine four x into cos four x, तो इसके लिए जो हमारा सूत्र बनेगा वो किसका बनेगा, सूत्र बन जाएगा साइन टू ए का। किसका बनेगा, साइन टू ए। तो यहाँ हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा cos x upon sine four x. ठीक है, यहाँ हो जाएगा कितना sine two A, sine two A का मतलब कितना, देखिए ये कॉस एक्स बाहर हो गया, साइन फोर एक्स पाँच में तीन जोड़ेंगे तो आठ, आठ में दो से भाग दिए चार। ठीक है, यहाँ हो जाएगा कितना, ये हमारे पास हो जाएगा गुणे साइन एट एक्स, क्या हो जाएगा साइन एट एक्स। अच्छा सॉरी गड़बड़ हो गया यही, ठीक है, हमारा आंसर ऊपर ही आ जाता। यहाँ देखिए साइन फोर एक्स से साइन फोर एक्स क्या करेंगे, कट कर देंगे। ठीक है, जो बच जाएगा उसे क्या करेंगे, लिख लेंगे। तो हमारे पास हो जाएगा क्या, यहाँ हमारे पास हो जाएगा two cos four x into क्या कॉस एक्स। ठीक है, अब इसे इतना ही सॉल्व कर सकते हैं, अगर इसे आगे भी सॉल्व करना है तो इस सवाल के लिए हम लोग दोनों पक्षों का प्रयोग करेंगे। ठीक है, यदि आपको एक तरह से सवाल का आंसर ना मिले तो आप क्या करें, दूसरी वाली दूसरी तरफ से सवाल को भी आधा सॉल्व कर दें। तो इधर से हम लोग क्या ले लेते हैं, आर एच एस। ठीक है, आर एच एस हमारे पास क्या है, कॉट एक्स ब्रैकेट में sine five x minus sine three x, ठीक है। ये देखिए sine x minus sine y, sine x minus sine y का सूत्र लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए ये हमारे पास हो जाएगा कॉट एक्स ब्रैकेट में टू साइन है ना, साइन में सबसे पहले क्या आता है, कॉस आता है, ठीक है। साइन दो मतलब साइन के लिए दोनों में कॉस, पहले कॉस आएगा फिर क्या आएगा साइन, तो ये हो जाएगा two cos five x plus three x by two into sine five x minus three x by two, ठीक है। ये हो जाएगा क्या, कॉट एक्स। कॉट एक्स को हम लोग क्या लिखेंगे, cos x upon sine x, bracket में टू कॉस, पाँच में तीन जोड़ेंगे तो आठ हो जाएगा और आठ में दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, चार एक्स इंटू साइन, पाँच में तीन जोड़ेंगे, पाँच में तीन घटाएंगे तो दो हो जाएगा और दो में दो से भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स, ठीक है। ये रहा, देखिए साइन एक्स से साइन एक्स इस बार क्या हो जाएगा, कट जाएगा और हमें बचेगा क्या, two cos four x into क्या, कॉस एक्स। आप देख पा रहे होंगे यहाँ भी हमारे पास two cos four x into cos x है और यहाँ भी two cos four x into क्या है, फोर एक्स, अर्थात एल एच एस जो है वो किसके बराबर है, एल एच एस बराबर क्या है, आर एच एस के, ठीक है। इस प्रकार से आपके लिए सवाल नंबर पंद्रह भी क्या होती है, हल होती है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या पंद्रह के बाद प्रश्न संख्या सोलह की ओर। देखिए प्रश्न संख्या सोलह है हमारे पास, cos nine x upon cos nine x minus cos five x upon sine सत्रह x minus sine three x बराबर हमें प्रूव करना है minus sine two x upon cos दस एक्स, ठीक है। देखिए हमारे पास यहाँ जो दो फॉर्मूले लग रहे हैं वो कौन कौन से हैं, पहला तो है cos c minus cos x minus cos y, दूसरा है sine x minus sine y. सबसे पहले हम दोनों के लिए क्या लिखेंगे, फॉर्मूला। देखिए पहला है हमारे पास क्या, cos x minus cos y, ठीक है। देखिए cos x minus जो cos y के लिए फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला होता है माइनस टू। क्या होता है, सबसे पहले माइनस लगा देते हैं, क्यों, क्योंकि दूसरे वाले पद में जो d माइनस सी होता है उसे क्या कर देते हैं, प्लस कर देते हैं। तो ये हो जाएगा sine x plus y by two into sine x minus y by two, ठीक है। अगला फॉर्मूला हमारे पास क्या है, sine x minus sine y. तो sine x minus sine y में सबसे पहले कौन आता है, सबसे पहले हमारे पास x माइनस वाई में कॉस आता है, फिर कौन आता है, साइन आता है। तो ये हो जाएगा two cos x plus y by two into sine x minus y by two, ठीक है। ये फॉर्मूला हम लोग सबसे पहले लिख लिए।
अब इस फार्मूले की सहायता से हम लोग क्या करेंगे, सवाल को सॉल्व करेंगे। देखिए हमें एल एच एस लिखना है, क्या लिखना है, L H S. L H S हमारे पास क्या है, cos nine x minus cos five x upon sine सत्रह एक्स माइनस साइन तीन एक्स। ठीक है, ध्यान से देखिए हमारे पास क्या हो जाएगा, sine x minus sine y, sine x minus sine y. तो यहाँ क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, देखिए भैया ये पहला वाला सूत्र लगाएंगे ना, पहला वाला सूत्र लगाएंगे तो यहाँ क्या लिखेंगे, सबसे पहले माइनस, क्या लिखेंगे, माइनस टू साइन क्या हो जाएगा, nine x plus five x upon two. और दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा into sine nine x minus five x by two, पूरे का बटा हमारे पास क्या हो जाएगा, साइन के लिए लगाएंगे तो ये हो जाएगा टू कॉस सत्रह एक्स प्लस तीन एक्स बटे दो इंटू इंटू हो जाएगा हमारे पास क्या, साइन सत्रह एक्स माइनस तीन एक्स बटे दो। तो यहाँ क्या हो जाएगा भैया, देखिए ये हो जाएगा माइनस टू, नौ और पाँच कितना हो जाएगा चौदह, चौदह में दो से भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा सात, तो ये हो जाएगा टू साइन कितना सात एक्स इंटू साइन नौ में से पाँच घटा देंगे तो कितना बचेगा चार, और चार में दो से भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा दो एक्स पूरे का बटा यहाँ देखिए क्या हो जाएगा टू कॉस है हमारे पास, सत्रह में तीन जोड़ोगे बीस, बीस में दो से भाग दोगे तो दस एक्स इंटू सत्रह में से तीन घटा दोगे तो चौदह बचेगा, चौदह में दो से भाग दोगे तो सात, यहाँ हो जाएगा साइन कितना सात एक्स, साइन सात एक्स से साइन सात एक्स कट जाएगा, दो से दो कट जाएगा और जो बचेगा वो minus sine two x upon cos दस एक्स। ठीक है, ये रहा आपका क्या आर एच एस, ये रहा आपका क्या आर एच एस। ठीक है, इस प्रकार से ये रही आपकी सवाल नंबर कौन सी सोलह। ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या सत्रह हमारे पास है sine five x plus sine three x upon cos five x plus cos three x बराबर क्या हमारे पास टेन फोर एक्स। ठीक है, देखिए दोनों में इस बार क्या है हमारे पास प्लस प्लस है, दोनों में प्लस प्लस के लिए हम लोग क्या करेंगे सूत्र लिख लेंगे। सबसे पहले सूत्र हमारे पास जो है वो क्या है sine x plus sine y. ठीक है, साइन एक्स प्लस वाई के लिए सूत्र होता है क्या two sine c x plus y by two into cos x minus y by two. ठीक है, ये किसके लिए है sine C plus sine D के लिए। हमारे दूसरा सूत्र चाहिए cos C plus cos D, Cos x plus cos y two, हमारे पास क्या हो जाएगा प्लस के लिए, प्लस के लिए हमें चाहिए तो यहाँ हो जाएगा two cos x plus y by two into cos x minus y by two. ध्यान से देखिए, हम लोग सबसे पहले क्या लिखेंगे इसके लिए, L H S. L H S हमारे पास क्या है, sine five x plus sine three x upon यहाँ क्या हो जाएगा cos five x plus cos three x. यहाँ तो हमने दो दोनों सूत्र लिखा है, इन दोनों सूत्रों को यहाँ क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे। जब अप्लाई करेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा, टू साइन क्या हो जाएगा five x plus three x by two into क्या हो जाएगा cos five x minus three x by two और पूरे का बटा यहाँ क्या हो जाएगा two cos five x plus three x by two into cos five x minus three x by क्या टू। ठीक है, देखिए हम लोग इसका इन दोनों सूत्रों का क्या कर रहे हैं, यहाँ प्रयोग कर रहे हैं। देख पा रहे हैं आप, दो से दो क्या हो जाएगा, कट जाएगा, ये पूरा पद इस वाले पूरे पद से क्या हो जाएगा, कट जाएगा। यहाँ बचेगा पाँच तीन आठ, आठ में दो से भाग दोगे तो कितना हो जाएगा साइन फोर एक्स, यहाँ हो जाएगा अपान, यहाँ कॉस पाँच में तीन जोड़ोगे तो आठ, आठ में दो से भाग दोगे तो कितना हो जाएगा फोर एक्स। ठीक है, तो कुल मिला जुला के साइन अपान कॉस को क्या बोलते हैं, टेन एक्स, और कितना एक्स, चार एक्स की बात हो रही है यहाँ, तो क्या हो जाएगा टेन फोर एक्स। इस प्रकार से ये आपको जो मिला है इसे क्या कहते हैं हम लोग, आर एच एस, अर्थात एल एच एस बराबर क्या हो गया हमारे पास, आर एच एस, मतलब बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष। इस प्रकार से आपके लिए ये सवाल नंबर क्या थी, सत्रह। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या हमारे पास क्या है, अट्ठारह। Sine x minus sine y upon cos x plus cos y बराबर tan x minus y upon two. ठीक है, ये हमें क्या करना है, प्रूव करना है। हमारे पास जो दोनों सूत्र लगने वाले हैं सबसे पहले हम उन पर चर्चा करेंगे। Sine x minus sine y पहला सूत्र लगेगा, cos x plus cos y दूसरा सूत्र लगेगा। देखिए सूत्र यहाँ लिख रहे हैं हम लोग, sine x minus sine y. Sine x minus sine y में सबसे पहले क्या आता है हमारे लिए, साइन है, साइन का माइनस है, तो साइन के माइनस में हमें जो मिलेगा सबसे पहले कॉस मिलेगा। क्या हो जाएगा, two cos x plus y by two into sine x minus y by two. दूसरा सूत्र हमारे पास क्या है, cos x plus cos y, cos x plus cos y, इसके लिए सूत्र होगा cos x plus y by two into cos x minus y by two. ठीक है, ध्यान से देखिए दोनों सूत्र यहाँ अप्लाई कर दीजिए। जब सबसे पहले तो हम लोग यहाँ क्या लिखेंगे, एल एच एस, एल एच एस हमारे पास है sine x minus sine y upon cos x plus cos y, ठीक है। अब देखिए sine x minus sine y upon cos x plus cos y है, तो ये हमारे पास जो सूत्र लगकर सबसे पहले इन लोगों सूत्रों को अप्लाई कीजिए, तो यहाँ क्या हो जाएगा, टू कॉस एक्स में वाई जोड़ेंगे बाई टू करेंगे इंटू साइन एक्स में वाई घटाएंगे बाई क्या करेंगे टू, और पूरे का बटा किसका, पूरे का बटा cos x plus cos y है, तो ये क्या हो जाएगा two cos x plus y by two into cos x minus y by two. आप देख पा रहे हैं टू से टू क्या हो जाएगा, कट जाएगा, और cos x plus y by two से cos x plus y by two भी चल बसेगा। जो बचेगा वो हमारा साइन है और कॉस है, और दोनों के कोण भी आपस में क्या है, बराबर है, इसलिए साइन अपान कॉस को क्या बोलते हैं, टेन, और कोण हो जाएगा x minus y by two, जो कि हमें क्या करना था, प्रूव करना था। तो ये आपको जो मिला है उसे क्या कहेंगे, आर एच एस, ठीक है, आर एच एस, अर्थात एल एच एस बराबर क्या हो गया, आर एच एस, जो कि सवाल नंबर क्या थी, अट्ठारह। इस प्रकार से हम लोगों ने प्रश्नावली तीन दशमलव की, तीन दशमलव तीन की अट्ठारह सवालों को पूरा कर लिया है। आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope video आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।